प्रिया दर्सकों नमस्कार आए सुनते हैं आज का मुख्य समाचार सेल रावर केला स्टील प्लांट में सभावना दिवस का पालल रावर केला स्टील प्लांट के निदेशक प्रभारी ने कहा स्वें, परिवार, संकठन और समाज में बड़ा परिवर्तन लाने के लिए कौशल और ग्यान का विकास करे और आजादी का अमरित महुदसब की कड़ी में आज के ब्यक्तित में गोपिनात महनती अब समचार विस्तार चे सेल रावर केला स्टील प्लांट आरेसपी ने पूरे देश के साथ मिलकर 20 अगस्त को सदभावना दिवस का पालन किया आरेसपी के निदेशक प्रभारी डी आईसी स्री अतानुभावमी के नेतरितु में निदेशक प्रभारी के कार्याले में शपत ग्रहन सामारो आयोजित किया गया कारी पालक निदेशक वर्क्स स्री एसर सुरीवन्शी कारी पालक निदेशक सामागरी परवंधन स्री S. त्रिपाठी और मुख्य महा परवंधक प्रभारी वित एवं लेखा स्री A. के बेहूरिया ने भी अपने संबोधित कार्यालियों में आयोजित अलग-अलग सामारों में संकल्प ग्रहन की इसी परकार के समारों विभीन कारयालियों में भी आयोजित किया गया जिसमें अधिकारियों और विभीन वर्गों के कर्मचारियों ने सद्भावना दिवा संकल्प ग्रहन किया इस अफसर पर कार्मिकों द्वारा ओडिया, हिंदी और अंग्रेजी में संकल्प ग्रहन किया गया कि वे जाती, संप्रदाय, छेत्र, धर्म, अत्वा भासा का भेत भाव किये बिना सभी भारतवासियों की भावनात्मक एक्ता और सत्भावना के लिए कारी करेंगे उन्होंने यह भी प्रतिग्या की कि वे हिंसा का सहारा लिये बिना सभी प्रकार के मतभेत, बाच्चित और समवैधानिक माध्यमों से सुल जाएंगे उलेकनी है कि 20 अगस्त को भारत के पूर परधान मंत्री स्वर्गिय राजीव गांधी की जैनती है जिसे हर साल देश में सद्भावना दिवस के रूप में मनाया जाता है इस दिवस का उदेश सभी धर्मों, भासाओं और छेत्रों की लोगों के बीच राश्रिय एक्ता और सामप्रदाइक सद्भाव को बढ़हवा देना है राउरकिला स्टील प्लांट RSP के निदेशक प्रभारी स्री अतानू भौमिक ने HRD सेंटर में 20 अगस्त को आयोजित प्रशिक्षन सलाहकार समीती की बैठक को संबोधित करते हुए कहा स्वें, परिवार, संगठन और समाज में एक बड़ा परिवर्तन लाने के लिए कोशल और ज्यान का भी कास करें कारी पालक निदेशक Works स्री Exact सुरीवनशी, कारी पालक निदेशक समारी परवधन स्री सौ नात्रिपाठी, कारी पालक निदेशक MNHS Dr. B. के होता और कारी पालक निदेशक HRD MTI स्री संजीब कुमार ने इस अपसर पर उपस्तिते जिसमें सयंदर के विभीन इकाईयों के महा प्रवंदक और विभागा द्यक्षों ने भी भाग लिया बैटक का उदेश HRD पहल की समिक्षा करना और वार्षिक प्रशिक्षन योजना 2022-23 को मंजूरी देना था निदेशक प्रभारी ने विचार विमर्ष में गहरी दिल्चस्पिली और शिक्षन एबं विकास प्रक्रिया को अधिक प्रभावी और परिनामों उन्मुखी बनाने के लिए विशिष्ट सुझाओ दिये निदेशक प्रभारी ने कर्मी समू से स्वें, परिवार, संगठन और समाज में एक बड़ा परिवर्तन लाने के लिए कोशल और ज्ञान विक्सित करने का आग्रह किया अपने संभोधन में स्री संजीब कुमार ने RSP में की जा रही विभीन मानों संसाधन पहलों की प्रशंसा की और डिजिटल परिवर्तन और उद्योग 4.00 के बारे में अधिकारियों के ज्यान और कोशल को बढ़ावा देने के लिए शुरू की गई नई पहल MTI आपके प्लब्दियों के साथ साथ चालू वर्स की युजनाओं पर मुख्य महाप्रवंधक HRD सुस्री राज श्री बनर जी द्वारा एक प्रस्तुति करन किया गया इस दोरान प्रदर्शन दक्षताओं शिक्षन और अनुप्रयोगों से संबंधित मुद्धों पर भी विस्तार से चर्चा की गई स्री भॉमिक ने उप महाप्रवंधक कोक अवन स्री नाराइन राव और सहाइक प्रवंधक एचेसम दो स्री प्रितम रंजन साहु को ई पाठशाला सिक्षार्थियों को तेजी से पूरा करने के लिए संबानित किया राष्टगान के गाइन के साथ कारिवाही शुरू हुई सुस्री राजश्री बनर जी ने सभा का स्वागत किया जबकि सहाइक महाप्रवंधक एचारडी स्री केके जायसवाल ने औप्चारिक धन्यवाद क्या पित किया आजादी का अम्रित महोत सबसमारों के तहत सेल रावर केला स्टील प्लांट और इशा के कुछ प्रशिद और कुछ कम जाने माने प्रतिष्ठित हस्तियों पर सामचारों की एक कड़ी प्रस्तुत कर रहा है आज के व्यक्तित्व हैं गोपिनात महांति ओडिया साहित के जन नक माने जाने वाले गोपिनात महांति का जन 20 अप्रेल 1914 को कटक जीले की नागबली गाउं में हुआ था वे एक उर्जस्वी परशासक होने के अलावा उन्होंने उपन्यासों कहानियों और कथाओं सहीत विभिन सहीतिक गतिवीदियों में अपनी चाप छोड़ी थी 1955 में वे अपने उपन्यास अमरितर संतान के लिए केंद्र साहीत याकादमी पुरसकार प्राप्त करने वाले पहले उड़िया थे जिन्हें माटी मटाल उपन्यास के लिए प्रतिष्ठित ज्यानपिट पुरसकार से समानित किया गया उन्हें 1981 में पद्म भूसन से समानित किया गया था उनका पहला उपन्यास मन गहिरर चास 1940 में प्रकाशित हुआ था जिसके बाद दादी बुद्ध 1944, परजा 1945 और अमरितर संतान 1947 में प्रकाशित हुई थी 1986 में वे संयुक्त राज अमेरिका में सैंजोस स्टेट उनिवर्सिटी में सामाजिक विज्ञान के सहाइक प्रोफेशर के रूप में नियुक्त हुए 20 अगस्त 1991 को सैंजोस कैलिफोर्निया में का निधन हो गया आवश्यक सूचना निरंतर हो रही बारिश को देखते हुए सब ही लोगों से अनुरोद किया जाता है कि वे और उनके परिवार के सदस्यगन किसी भी विरिक्ष के नीचे खड़े ना रहें और किसी भी विस्तार कक्ष यानि एक्स्टेंसंद रूम से दूर रहें आपात काल की परिश्थिती में उद्यान एवं क्रिशी विभाग के नियंतरन कक्ष के इन नमरों पर संपर्क करें आठ आठ नौ पांच पांच शुन्य एक एक पांच शुन्य और इंटरकॉम नमबर है तीन नौ पांच छे तीन इसके साथ ही आज के हिंदी समचार यहीं स कर दो